अस्सलाम वालेकुम क्लास। तो आज हमारे पास लैब नंबर थर्टीन जो कि हमारी लास्ट लैब है और जिसमें हमने टॉपिक कवर करना है वो है dynamic memory allocation and deallocation. ठीक है, तो हम आज देखेंगे कि Dynamic Memory क्या होती है और how we can allocate and then deallocate पे एम्फेसाइज इसलिए है कि ये भी एक ज़रूरी एस्पेक्ट है। ठीक है, तो मज़ीद इंतज़ार के बिना जो है स्टार्ट कर देते हैं हम। ठीक है, तो थ्योरी में इसके इतना कुछ है भी नहीं, बस एक डिफरेंस है जो आपको बताना है और उसके बाद हम फिर डायरेक्टली एग्जाम्पल पे चलेंगे और एग्जाम्पल से ही बातों को क्लियर कर लेंगे। तो एग्जाम्पल में जाने से पहले कह रहे हैं कि Dynamic Memory Allocation अगर आपको समझना है तो उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन भी जैसी कोई चीज़ होती है। तो स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन क्या होती है? स्टैटिक से मुराद ये है कि वो मेमोरी एलोकेशन जो आप कंपाइल करने से पहले एलोकेट करते हैं, यानी जब आप कंपाइल का बटन प्रेस करते हैं जिसमें आपको पता लगता है कि कोई टाइप तो एरर तो नहीं है, कोई ऐसे इश्यूज तो नहीं है, तो उस बटन प्रेस से पहले ही अगर आपको पता है कि आपने कितनी मेमोरी रिजर्व करानी है अपने प्रोग्राम के लिए, तो वो सब मेमोरी एलोकेशन कहलाती है स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन। जैसे कि से आपको एरे एरे से कंपैरिजन इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये एक एरे का अल्टरनेट ही है। एरे में जैसे कि आपने एक प्रोग्राम बनाया और उस प्रोग्राम का काम क्या है कि वो अभी आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि आपकी क्लास में से थर्टी स्टूडेंट हैं और उसका काम ये है कि थर्टी स्टूडेंट की एवरेज कैलकुलेट करना। तो आप क्या करेंगे कि इनिशियली एरे क्रिएट कर लेंगे, उसमें थर्टी उसका साइज़ रख देंगे और उस पर लूप लगा के थर्टी के एवरेज का फार्मूला रख देंगे और फिर आपने वो प्रोग्राम बना दिया और सप्लाई कर दिया। ठीक है, लेकिन कुछ दिन बाद क्या होता है कि आपकी स्ट्रेंथ थर्टी से बढ़ के थर्टी वन भी हो जाए, लेकिन इसे मैं थोड़ा और बढ़ा देता हूँ, थर्टी से बढ़ के थर्टी फाइव हो जाती है। तो फिर आप क्या करेंगे? क्या सोल्यूशन है इस प्रोग्राम को सही करने का? आपके पास डेफिनेटली एक ही सोल्यूशन है कि आप जाएंगे एरे के को रिसाइज करेंगे कोड में जाके, यानी कोड में आके थर्टी की जगह थर्टी फाइव रखेंगे और फिर उसको दोबारा से रिकम्पाइल करेंगे, यानी कंपाइलेशन दोबारा होगी, फिर उसके बाद आप एग्जी सप्लाई कर दें। ठीक है जी, चलें ठीक है, क्विक फिक्स सा कर लिया। फिर क्या होता है थोड़े दिन बाद, थोड़े दिन बाद ये होता है कि आपकी नंबर ऑफ स्ट्रेंथ जो स्टूडेंट की बढ़ के फोर्टी हो जाती है, तो फिर आपको यही सब स्टेप्स दोबारा से करने पड़ते हैं। अच्छा जी, चलें जी, फिर एक और दफ़ा कर ले, लेकिन एक ही और एक मसला और भी है साथ साथ इन पैरेलल के, यही सॉफ्टवेयर से आपने बना के दिया हुआ है, कीट को ही दिया हुआ है, तो कीट में आपके हाँ, मल्टीपल कोर्सेज होते हैं, मल्टीपल कोर्सेज में स्टूडेंट की स्ट्रेंथ सब में सेम नहीं होती है, कुछ में ज़्यादा है तो कुछ में कम है। तो अब यही वाला सॉफ्टवेयर अगर मैं सब क्लास आईडीज़ या सब कोर्स आईडीज़ पे मैप करना चाहूँ तब भी नहीं है, किसी में हो सकता है दस स्टूडेंट हो, किसी में बीस हो, किसी में तीस हो, किसी में पचास भी हो सकते हैं। तो मैं हर किसी को एक अलग अलग कॉपीज़ प्रोवाइड करूँ अपने सॉफ्टवेयर की, कि एक को कहूँ कि भाई टेन वाला है तुम्हारे लिए वैलिड है, ये ट्वेंटी वाला तुम्हारे लिए, फोर्टी वाला तुम्हारे लिए, फिफ्टी वाला तुम्हारे लिए। तो ऐसा करना कोई अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। क्यों अच्छी प्रैक्टिस नहीं है? क्योंकि आपको बार बार कोड करना पड़ रहा है और हर मरतबा आपको एक ही जैसा काम करने के लिए अलग अलग सोल्यूशन प्रोवाइड करने पड़ रहे हैं, तो ये एक अच्छी अप्रोच नहीं है। ठीक, तो ये मसला कैसे सॉल्व किया जा सकता है इस पे तो आते हैं थोड़ी देर में, लेकिन ये मसला इसलिए आ रहा है कि आपने मेमोरी एलोकेशन को फिक्स कर दिया है। एक सोल्यूशन तो ये हो सकता है आपके आंसर, मैं एक काम करता हूँ अपने प्रोग्राम में ना एरे के साइज़ को ना मैक्सिमम रख देता हूँ, जितने मैक्सिमम स्टूडेंट अलाउ हैं। आपने कहा सर फिफ्टी से ज़्यादा तो हो ही नहीं सकते, तो एरे का साइज़ मैं फिफ्टी रख देता हूँ। तो आपने कहा कि एरे का साइज़ जो है मैंने इनिशियली जो है फिफ्टी रख दिया। ठीक है जी, आपने फिफ्टी रख दिया, यानी आपने शुरू में एक एरे क्रिएट कर लिया I N T, और आप नंबर ऑफ स्टूडेंट रख रहे हैं तो आपने S T U D E student, और आपने कहा कि मैंने उसको शुरू में फिफ्टी कर दिया। ठीक है, आपने शुरू में उसको फिफ्टी कर दिया और बाद में कहा कि मैं यूज़र से पूछ लूँगा कि आप बताएं आपको how many students का डेटा एंटर करना है। अगर स्टूडेंट कहेगा टेन तो मैं टेन की लूप लगा दूंगा, स्टूडेंट कहेगा ट्वेंटी तो मैं ट्वेंटी की लूप लगा दूँ, स्टूडेंट कहेगा फिफ्टी तो मैं फिफ्टी की लूप लगा दूंगा। और ये प्रॉब्लम अभी तक हम ऐसे ही सॉल्व करते आए हैं। हम साइज़ में कोई बड़ा सा नंबर रख लेते हैं, लेकिन फिर यूज़र से पूछते हैं how many numbers do you want to enter, तो इसमें भी हम पूछ लेंगे how many student do you want to enter, ये इस तरह की कोई बात। लेकिन इसमें होता कैसे, अगर मैंने टेन कहा कि मुझे सिर्फ टेन स्टूडेंट रिक्वायर्ड है, तो इस केस में होगा क्या कि मैंने कंपाइल टाइम पे मेमोरी एलोकेट तो कराई है फिफ्टी की, लेकिन उसमें से मैं सिर्फ यूज़ कर रहा हूँ टेन में के लिए, तो मेरे पास वेस्ट कितना हो रही है, फोर्टी की मेमोरी जो है मेरे पास इस केस में वेस्ट हो रही है। यानी मैंने कहा कि फिफ्टी मुझे मेमोरी दे ही दो, और फिफ्टी की मेमोरी मैंने ले ली, जिसमें से मैंने यूज़ करी सिर्फ टेन, तो मेरी वेस्ट हो गई इसमें फोर्टी। तो फोर्टी का वेस्ट होने का मतलब ये है कि मेरे प्रोग्राम ने ली तो ली थी, ऑपरेटिंग सिस्टम से कहा था मुझे इतनी रैम चाहिए, लेकिन उसने यू उसका इस्तेमाल इतना नहीं था। It's like कि आप अपनी ज़रूरत से ज़्यादा कोई चीज़ ख़रीद लें, तो इवेंचुअली आप उसे कंज्यूम नहीं कर पाएंगे तो वो वेस्ट हो जाती है। और इस केस में वेस्ट का मतलब ये है कि अगर आपने उसको एलोकेट करवा लिया है तो वो किसी और प्रोग्राम को नहीं मिलेगी, यानी अगर किसी और प्रोग्राम को नहीं मिलेगी तो हो सकता है वो स्टारवेशन में आ जाए। स्टारवेशन का मतलब है कि वो मेमोरी मांगे और ऑपरेटिंग सिस्टम मना कर दे, कहेगा मेमोरी नहीं है, तो फिर वो प्रोग्राम रन नहीं हो सकता। ये यही प्रैक्टिस अगर आप कंटिन्यूसली हर प्रोग्राम में दोहराते रहें तो सारे प्रोग्राम अगर एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मेमोरी लेके वेस्ट करते रहेंगे तो आपके सिस्टम में फोर जी बी से रैम लगी हुई है, लेकिन आपका प्रोग्राम फिर भी हैंग हो रहे होंगे। क्यों हैंग हो रहे होंगे? क्योंकि वो मेमोरी को यूज़ नहीं करे बल्कि रिजर्व करा के अपने पास रख लेते हैं, इस्तेमाल ही नहीं करते। तो ये सिचुएशन ये वाली है कि मेरे पास अगर से यहाँ पे मैंने कहा कि टेन के बजाय मैं थर्टी कर लूँ तो उस केस में मेरे पास जो है थर्टी यूटिलाइज हो जाएंगी, लेकिन इस केस में भी ट्वेंटी वेस्ट है। तो इसमें सिर्फ एक ही बेस्ट केस ऐसा है कि जहाँ पे वेस्टेज नहीं होता कि मैं मैक्सिमम फिफ्टी रखूँ तो मेरे पास कुछ भी वेस्ट नहीं हो। लेकिन स्टिल ऐसे प्रोबेबिलिटी बहुत कम है कि उस एक आधी स्टूडेंट आईडी होगी जिसमें मैक्सिमम स्टूडेंट होंगे, बाकी सब में कम ही होंगे। फिर एक और इशू भी आ सकता है कि ये फिफ्टी मैंने रख दिया था लेकिन एक एक्सेप्शन आई, कोई स्टूडेंट आया सर मेरा लास्ट सेमेस्टर है, इस तरह के इश्यूज, उनको उसको परमिशन दे दी फिफ्टी वन, यानी यहाँ पे तो फिफ्टी लिखा हुआ है और मुझे यहाँ पे लिखना पड़ जाए फिफ्टी वन, तो उस केस में मैं क्या करूँ? आपको पता है ये मैं कर ही नहीं सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि जो मैंने रिजर्व कराई थी वो मैक्सिमम फिफ्टी थी और मैं फिफ्टी से ज़्यादा तो जा ही नहीं सकता। तो ये प्रोग्राम इतना स्केलेबल नहीं है, इतना इंटेंजिबल नहीं है, फिक्स हो गया क्योंकि इसकी मेमोरी मैंने कंपाइल टाइम पे फिक्स कर दी। और ये मेमोरी का फिक्स करना जो है मेरे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, क्योंकि मुझे हर मर्तबा अब अगर चेंज रिक्वायरमेंट चेंज होती है मुझे कोडिंग में जाके दोबारा चेंजेस करनी पड़ती है। तो ये कोई अच्छी अप्रोच नहीं है। इसकी मिसाल एक और मैं इस तरीके से दे सकता हूँ कि आप कोई भी सॉफ्टवेयर ले लें, से माइक्रोसॉफ्ट का वर्ड ले लेते हैं। अब अगर मैं कहता हूँ कि भाई आपने एक असाइनमेंट बनाना है तब भी आप वही वर्ड यूज़ करेंगे, आपके बहन भाइयों ने कोई इस पर काम करना है, अपना रिपोर्ट बनानी है, तब भी वो वही वाले सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे होंगे, या आपके दोस्त ने भी वही कॉपी यूज़ करी हुई है। क्या हमेशा ऐसा होता है कि आप अलग डॉक्यूमेंट बनाएं और माइक्रोसॉफ्ट वालों को आपको अलग सा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करें आपकी रिक्वायरमेंट के लिए? ऐसा तो नहीं होता। उनने सॉफ्टवेयर आपको एक जेनरिक दिया हुआ है और उसी में आप जाके अपने असाइनमेंट बनाएंगे, उसी में रिपोर्ट भी बनेगी, उसी में आप कुछ भी कह लें, किसी भी किस्म की आपको डॉक्यूमेंटेशन करनी है, आप एक ही जेनरिक सोल्यूशन यूज़ करते हैं और उसी से कर लेते हैं। आपको रिज्यूमे बनानी है तो उसमें बना लेंगे, कवर लेटर बनाना है तो उसमें बना लेंगे, प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनानी है तो उसमें बना लेंगे, सब कुछ आपने उसी में करना है। तो सॉफ्टवेयर बार बार चेंज नहीं हो रहा, आप सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल चेंज कर रहे हैं, कभी आप उसको किसी पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, कभी किसी पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, लेकिन उसकी बेसिक कोर वही है कि उसने आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बना के देना।
तो बिल्कुल इसी तरह हमारा सॉफ्टवेयर भी अगर वो स्टूडेंट के एवरेज कैलकुलेट करता है तो उसका काम है बस अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट चेंज हो जाए तब भी उसका बिहेवियर चेंज ना हो और मुझे उसको कोडिंग में जाके बार बार चेंज ना करना पड़े। ठीक है, तो उसका बिहेवियर चेंज ना हो और कोडिंग में जाके मुझे बार बार उसको चेंजेस ना करनी पड़े कि भाई नंबर ऑफ स्टूडेंट बदल गए, नंबर ऑफ स्टूडेंट बदलो। तो मैं इस चीज़ को अवॉइड करना चाह रहा हूँ या इस चीज़ को केटर करना चाह रहा हूँ। ये मसला है स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन के साथ, और स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन में रहेगा ही रहेगा, क्योंकि जब आप कंपाइल करते हैं ये मेमोरी उसी वक्त एलोकेट हो जाती है। ठीक है, तो बिल्कुल वैसे ही आपको पता है एरे में मैंने 50 लोकेशन लिए तो आपको पता है 50 कंसेक्यूटिव लोकेशन है, भले से अब मैं उसमें से 10 यूटिलाइज करूं, भले से उसमें से मैं 15 यूटिलाइज करूं, भले से 0 करूं, लेकिन वो 50 कंसेक्यूटिव स्पेसेस मेरे लिए रिजर्व हो चुकी है। ठीक है, अगर मैंने यूज़ नहीं की तो वो वेस्ट हो जाएगी। तो ये मसला है स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन। तो यहाँ पे जो है आपके पास इन एक्शन आते हैं Dynamic Memory Allocation. ठीक है, Dynamic Memory Allocation का काम क्या है कि कंपाइल टाइम पे मेमोरी को एलोकेट ना कराना, बल्कि उसको और लेटर स्टेज के लिए, यानी अगले स्टेज में जब प्रोग्राम रनिंग स्टेट में आ जाता है तब जाके उसको पूछना या उसको मेमोरी एलोकेट कराना। तो डायनेमिक या run time memory allocation help us to overcome problems with static allocation. It makes efficient use of memory by allocating the required amount of memory whenever is needed. तो ये क्या करता है, एफिशिएंट मेमोरी यूटिलाइजेशन करता है। मैंने बताया वेस्टेज नहीं होगा और आपको हर मरतबा मेमोरी का नंबर को जाके कोड में चेंज नहीं करना पड़ेगा। रन टाइम पे आप प्रोग्राम रन करते करते अपनी मेमोरी की रिक्वायरमेंट बता सकते हैं। तो ये तो बहुत अच्छी बात हो गई कि जब प्रोग्राम रन होगा तब मैं बताऊँ मुझे 10 एलिमेंट चाहिए, 20 चाहिए, और मेरा प्रोग्राम ऑटोमेटिकली उस लिहाज से मेमोरी एलोकेट करेगा और स्केल करेगा। स्केलेबिलिटी एक इम्पॉर्टेंट फीचर है, फैक्टर है जो आपके प्रोग्राम में होना चाहिए, यानी नंबर ऑफ इनपुट बदलने से प्रोग्राम का बिहेवियर चेंज ना हो। 5 के लिए भी वैसे ही काम करे तो 5 आज के लिए भी वैसे ही काम करे, 500 के लिए भी, भी और 10 लाख के लिए भी, ये जो भी नंबर आप दें उसके लिए उसको वैसे ही बिहेव करना चाहिए। ये चीज़ कहलाती है स्केलेबिलिटी। अगर आपका प्रोग्राम इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो आपका प्रोग्राम एक रोबस्ट प्रोग्राम है कि वो हर तरह के नंबर पे काम कर जाता है। Definitely there is some physical limit on that, लेकिन थेरेटिकली वो आपका हर नंबर पे काम करेगा। फिजिकल लिमिट क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपकी भी रैम की एक लिमिट है, से आपका टू जी बी रैम है तो आप उतनी नंबर स्टोर नहीं कर सकते जितने एक चार जी बी वाला कंप्यूटर कर सकेगा। तो चार जी बी वाले की डेफिनेटली लिमिट ज़्यादा होगी, टू जी बी वाले की लिमिट रिलेटिवली हाफ होगी।
तो in most real problems we can not predict the memory requirement ठीक है, जब हम प्रोग्राम लिख रहे होते हैं तब हम मेमोरी रिक्वायरमेंट का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। अब वही वाली बात है, मुझे तो नहीं पता कि अब आईसीपी के कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहा है कोई बंदा, उसे तो नहीं पता कि रजिस्ट्रेशन में एक्सपेक्टेड कितने स्टूडेंट इस मतलब आईसीपी का कोर्स रजिस्टर कराएंगे, नो आइडिया। फिर अगले सेमेस्टर में कितने लोग उसका बाद एडीएस का कोर्स रजिस्टर करेंगे, नो आइडिया। तो इस चीज़ को प्रेडिक्ट करना मुश्किल होता है, क्योंकि ये तो डिपेंड करेगा कि कितने स्टूडेंट्स पास हुए उन्होंने इनरोल कराया, या फिर यूँ कहें कि कितने स्टूडेंट का एडमिशन हुआ उन्होंने इस कोर्स में इनरोल करवा लिया। तो ये इस बात पे डिपेंड करता है कि रन टाइम पे जाके पता लगेगा कि कितने स्टूडेंट्स आने वाले हैं, तो फिर उसी लिहाज से मुझे उनका से एवरेज कैलकुलेट करना है या सम कैलकुलेट करना है या कुछ। तो प्रेडिक्शन जहाँ पॉसिबल ना हो कि कितने इनपुट रखें, वहाँ पे आप हमेशा यूज़ करेंगे Dynamic Memory Allocation. ठीक है, ये आपके पास एक अल्टरनेट है फॉर एरेज। ठीक है, क्योंकि एरे में आपको मोर देन वन एलिमेंट की बात हो रही है ना, वहीं पे मेमोरी एलोकेशन का एक एलिमेंट दो एलिमेंट इंटीजर फ्लोट तो आप कराएंगे वैसे ही होगा, लेकिन जहाँ पे कलेक्शन या मोर देन वन की रिक्वायरमेंट आती है ना, तो वहाँ पे आपको काम आता है Dynamic Memory Allocation. तो Dynamic Memory Allocation के लिए हमारे पास सी में कुछ फंक्शंस मौजूद हैं। अब चूंकि ये फंक्शन है तो ये किसी लाइब्रेरी में मौजूद हो-, होंगे और उस लाइब्रेरी का नाम है S T D L I B. ठीक है, और भी लाइब्रेरीज़ में ये हो सकते हैं, लेकिन आप अगर गूगल करें इसको इंटरनेट पे तो आपको जो पहली ये लाइब्रेरी मिलेगी जिसमें ये फंक्शन मौजूद हैं तो वो कहलाती है स्टैंडर्ड एल आई बी, यानी स्टैंडर्ड लाइब्रेरी में ये मिलेंगे। तो जो ऑफिशियली नेम आ रहा है हम वही यूज़ कर रहे हैं कि स्टैंडर्ड लाइब्रेरी के फंक्शन है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सी एवॉल्व हो गई है, कुछ फंक्शन इतने नेसेसरी यूज़ होते हैं तो वो उन्होंने एस टी डी आई ओ में भी डाल दिए हैं, ये भी पॉसिबल है, लेकिन हम डॉक्यूमेंटेशन को फॉलो करते हुए S T D L I B use करेंगे। तो एलोकेशन के लिए हमारे पास तीन फंक्शन है, इन एक्चुअल दो फंक्शन है, तीसरा क्या है बता देता हूँ। और De-allocation के लिए सिंपली हमारे पास एक ही फंक्शन है, उसका नाम है फ्री। ठीक है, De-allocation पीस ऑफ केक, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट De-allocation करना ज़रूरी है, इस पर एम्फेसाइज करूँगा थोड़ी देर में। तो एलोकेशन के लिए फंक्शन है मैलॉक, मेमोरी एलोकेशन के लिए शॉर्ट है, और फिर उसी से मिलता जुलता है कैलॉक, ये भी मेमोरी एलोकेशन के लिए थोड़ा सा बुनियादी फ़र्क है, वो देख लेंगे। रीएलोक का मतलब है रीएलोकेशन, रीएलोकेशन का मतलब है रन टाइम पे आपने मेमोरी एलोकेट कराई, ठीक है, और रन टाइम पे ही मेमोरी रिक्वायरमेंट आपकी चेंज हो गई। ठीक है, आपने शुरू में देखा कि it's like कि आपने शुरू हुआ, कहीं आप जाते हैं ना से बैंक पे चले जाएं या कुछ हॉस्पिटल जहाँ पे रश होता है तो आप वहाँ चले जाएं, वहाँ पे टोकन सिस्टम होता है। तो आपने शुरू में क्या हुआ, इनिशियली लाइन में जितने लोग मौजूद थे रन टाइम पे आपने देखा इतने लोग थे मौजूद, आपने उनको कहा कि बस जो पहले गो में आएंगे उनको टोकन दूंगा, आपने से टोकन दे दिए पचास।
अब पचास टोकन आपने दे दिए तो रन टाइम पे आपने पचास की मेमोरी एलोकेट कर ली। अब हुआ क्या, लाइन में लगे लगे इंतज़ार करते करते किसी को कोई इमरजेंसी कॉल आ गई या किसी को काम याद आ गया या कोई लेजीनेस में लाइन छोड़ के चला गया, ठीक है। तो अब उसमें से क्या हुआ कि पचास जो इनिशियली आपने रिजर्व कराई थी उसमें से आहिस्ते आहिस्ते कम होते होते इससे फोर्टी फाइव हो गई। तो अब आपके पाँच स्लॉट वेस्ट हो रहे हैं। अब या तो आप वो स्लॉट किसी और को दे दें या उसको वेस्ट होने दें। और वो टोकन लेके भी चले गए, टोकन वापस थोड़ी कर गए, उन्होंने नियत करी हाँ आ गया वापस तो आ गया, नहीं तो ठीक है। तो इस केस में क्या है कि आप रन टाइम पे अपनी मेमोरी को रीएलोकेट कर सकते हैं, लेकिन रीएलोकेशन के लिए पहले मेमोरी को एलोकेट होना ज़रूरी है। यानी अपना साइज़ आप रन टाइम पे चेंज कर लें, फिफ्टी से फोर्टी फाइव उसको कर लें, हो सकता है फिफ्टी से बढ़ा के फिफ्टी फाइव कर लें, वो भी हो सकता है। तो रीएलोकेशन भी की जा सकती है, लेकिन इतना कॉमनली यूज़ नहीं होता, रेयर है। ज़्यादातर हमें एलोकेशन और De-allocation से ही काम पड़ता है, तो हम फोकस ज़्यादा उसी पे करेंगे। टाइम मिला तो हम रीएलोकेशन की भी एग्जांपल देख लेंगे। तो सबसे पहले है malloc. Malloc stands for memory allocation. Malloc function is used to allocate a block, a या यूँ कहो single block of memory allocate कराता है ये फंक्शन और रिटर्न करता है एक पॉइंटर। तो यहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ेगी अपने पॉइंटर के कॉन्सेप्ट की, ठीक है। ये रिटर्न करता है एक पॉइंटर, यानी ये एड्रेस रिटर्न करता है मेमोरी जो भी एलोकेट कराता है। जाहिर सी बात है मेमोरी एलोकेट कराइए, मुझे एड्रेस ही चाहिए होगा, वैल्यूज तो चाहिए नहीं होगी। तो ये मुझे उस मेमोरी का एड्रेस रिटर्न कर देता है जो मैंने एलोकेट कराई हो, ठीक। तो ये फंक्शन मुझे मेमोरी का एड्रेस रिटर्न करता है in the form of a pointer. Syntax क्या है? बड़ा सिंपल सा सिंटेक्स है, मुझे बस मैलॉक लिखना होता है और मैलॉक के अंदर बता देना होता है मुझे कितनी मेमोरी रिक्वायर्ड है इन बाइट्स, ठीक है, कि मुझे इतनी मेमोरी रिक्वायर्ड है, मुझे ये बताना होता है। फर्दर ये चीज़ जो है ये कहलाती है टाइप कास्टिंग, आप अच्छे से फेमिलियर हैं। तो ये कह रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी टाइप हो सकती है, लेकिन वही टाइप होगी जो इस पॉइंटर की टाइप है। तो टाइप कास्टिंग करना अच्छी बात है, लेकिन विदाउट टाइप कास्टिंग भी काम चल जाता है, लेकिन इट इज़ रिकमेंडेड कि आप टाइप कास्टिंग करें। जिस टाइप का आपका पॉइंटर है आप उसी की टाइप कास्टिंग करेंगे। यहाँ पे एक एग्जांपल दी हुई है टेन एलिमेंट के लिए। मैंने कहा कि मुझे मेमोरी एलोकेट करानी है, ठीक है, ten element multiply by size of integer. Size of एक फंक्शन है जो आपको किसी भी डेटा टाइप का साइज बता देता है। और ये क्यों यूज़ कर रहा हूँ मैंने डायरेक्टली फोर क्यों यूज़ नहीं कर दिया, क्योंकि अगर मैं फोर यूज़ करता तो वो थर्टी टू बिट सिस्टम के लिए था। अगर मैं यही प्रोग्राम सिक्सटी फोर पे चलाऊँगा तब भी वो फोर ही लिखा रह जाएगा, जबकि उस वक्त मेरे इंटीजर का साइज़ एट हो चुका होगा। या मैं सिक्सटीन बिट सिस्टम पे चलाऊँगा तो उस वक्त मेरे इंटीजर का साइज़ टू हो चुका होगा। तो इसलिए बेटर क्या है कि मैं इस फ़ंक्शन से बोलूँ कि इस पर्टिकुलर सिस्टम पे बता दो मुझे साइज़ क्या है। तो इसलिए मैंने ये फ़ंक्शन यूज़ किया, जहाँ पे चार होगा वह चार रिटर्न करेगा, जहाँ पे इंटीजर का साइज़ दो होगा दो, जहाँ आठ होगा आठ, या कोई भी नंबर हो ये खुद ही रिटर्न कर देगा इंटीजर का उस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे साइज़ या उस पर्टिकुलर कंपाइलर के लिहाज से साइज़। तो साइज़ ऑफ फ़ंक्शन बताएगा से फोर, कोई भी नंबर आ गया हमारे अभी तक जो हम एजम्पशंस लेके चल रहे हैं उसमें फोर है, तो ten multiply by four is forty. तो ये रिटर्न करेगा फोर्टी का ब्लॉक, यानी मेमलॉक के फ़ंक्शन को कहेगा मुझे फोर्टी बाइट्स की मेमोरी एलोकेट करवा दो। तो फोर्टी बाइट्स की जो होगी मेमोरी एलोकेट हो जाएगी कैसे, कि इस तरीके से एक ब्लॉक ऑक्यूपाई हो जाएगा, ठीक है। और ये फोर्टी साइज होगा इसका, फोर्टी कैसे होगा इसका साइज ये भी बता देता हूँ। मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो होगी मेमोरी वो फोर्टी बाइट्स होंगी, यानी ये अगर काउंटिंग स्टार्ट हो रही है ज़ीरो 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 से, तो आखिरी नंबर इसमें क्या होगा, ज़ीरो ज़ीरो थ्री नाइन, ठीक है। डेसिमल में लिख रहा हूँ, नॉर्मली ये हेक्सा डेसिमल में होते हैं, सिर्फ बात समझाने के लिए कि टोटल इसने एक ब्लॉक ऑक्यूपाई कराना है और वो पूरा का पूरा ब्लॉक कितने साइज का होगा, फोर्टी बाइट्स का होगा। ये करेगा मैलॉक मेरे लिए मेमोरी में, ठीक है। तो ये फोर्टी का ब्लॉक ऑक्यूपाई कर लेगा। ये कमांड ये कर रही है जो मैंने यहाँ लिखी है। और यहाँ पे मैंने इंट पॉइंटर क्यों लिखा है, क्योंकि इस पॉइंटर की डेटा टाइप भी जो होगी वो इंट पॉइंटर ही होगी। और चूंकि मैं इंटीजर पॉइंटर से डील कर रहा हूँ इसलिए इंटीजर पॉइंटर से डील कर रहा हूँ, क्योंकि जो मैं मेमोरी एलोकेट करा रहा हूँ वो एक्चुअली इंटीजर्स के लिए करा रहा हूँ। तो आपने ध्यान ये रखना है कि डेटा टाइप्स जो हैं उनको मैचिंग होनी चाहिए, यानी अगर यहाँ पे करेक्टर होता तो यहाँ पे मैं करेक्टर पॉइंटर लिख रहा होता। यहाँ पे पॉइंटर क्यों लिख रहा हूँ, कीप इन माइंड, ध्यान रहे इसको इनपुट तो मुझे सिर्फ डेटा टाइप देनी होती है, लेकिन टाइप कास्टिंग में मैंने इसकी टाइप लिखनी होती है ना, जो लेफ्ट हैंड साइड पे, लेफ्ट हैंड साइड पे पीटीआर है, तो पीटीआर की डेटा टाइप सिर्फ आईएनटी नहीं होती बल्कि आईएनटी पॉइंटर होती है, तो इसकी डेटा टाइप भी आईएनटी पॉइंटर होगी। ठीक, ये हो गई थोड़ी सी थ्योरेटिकल बात, आगे बढ़ते हैं मजीद। ठीक है, एक्सप्लेनेशन भी दी हुई on execution of this statement ten times memory space equivalent to the size of integer byte is allocated and the address of the first byte. अच्छा, ये ध्यान रखिएगा हमेशा पॉइंटर में एड्रेस तो आता है और एड्रेस आता है हमेशा फर्स्ट वाली बाइट का, यानी एड्रेस आएगा ज़ीरो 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 ज़ीरो, और बाकी मुझे अगर लोकेशन पता करनी है तो मैं उसमें प्लस प्लस करके पता कर सकता हूँ, और प्लस प्लस करूँगा चूँकि पॉइंटर इंटीजर टाइप का है तो हर प्लस प्लस का मतलब वो प्लस फोर की जंप करेगा।
ठीक है, तो यहाँ पे एक प्रोग्राम है हमारे पास कि ये एक सम कर रहा है एन नंबर का, और वो सम ये जो है यूज़र से पूछने के बाद Dynamic Memory Allocation से कर रहे हैं। तो हम अपना सॉफ्टवेयर ऑन कर लेते हैं, ओपन करके देख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले वही hash include S T D I O dot H, और अभी मैं ये इंक्लूड नहीं करता लाइब्रेरी, I N T main और रिटर्न। ठीक, इसको हम नाम दे देते हैं डी एम ए। सही। अच्छा, उससे पहले मैं एक चीज़ चेक कर लेता हूँ टूल्स में, कंपाइलर ऑप्शन में हमारे पास वार्निंग I S O standard मैं इसको ऑन कर रहा हूँ ताकि अगर I S O C से मैं स्टैंडर्ड चेंज करता हुआ कोई काम करूँ तो मुझे बता दे कि आपने ये गलत किया। ये नॉर्मली ऑफ हुई होती है कंडीशन, अभी मैंने इसमें ऑन कर दी। <clears throat> तो मैं क्या करना चाह रहा हूँ, मैंने एक ले लिया से I N T N simple, पहले एक चीज़ देख, और मैंने यूज़र से कहा प्रिंट, प्रिंट एफ में मैंने कह दिया enter number of, number of students कह दिया। ठीक है, और मैंने उसको स्कैन कर लिया, scan F, scan F percent D, और ये किसमें आ जाएगा, एड्रेस ऑफ एन में आ गया। ये एन यू एम कर लें, एन यू एम कर लेते हैं। ठीक है, अब मैंने क्या किया, इसके बाद एक, एक ये वाली लाइन लिखने की कोशिश की, इंट ए डबल आर, एक एरे क्रिएट किया और उसके अंदर मैंने लिख दिया नम। अगर ये काम मैं एरे से करने की कोशिश करूँ, पहले मैं ये करना देखा कि आपको बात बता रहा हूँ, ठीक है। और मैंने सिंपली क्या किया कि इसके बाद ये एरे क्रिएट हो गया, मैंने एक लूप लगाई फॉर, और इसमें आई इक्वल्स टू ज़ीरो से लेकर I less than num I plus plus, और इसमें सिंपली क्या कहा कि यूज़र से, अम, प्रिंट एफ, और उसको मैसेज दे दिया कि भाई एंटर स्टूडेंट परसेंट डी, और इधर सिंपली मैंने प्रिंट करा दिया आई प्लस वन। तो इससे क्या होगा कि स्टूडेंट के नंबर में प्लस वन खुद ही ऐड होता जाएगा। और यहाँ पे हम कर लेते हैं और हर मरतबा यहाँ पे कर लेते हैं हम स्कैन एफ, और स्कैन एफ भी परसेंट डी से आएगा। और किस चीज़ में स्कैन कर रहा हूँ मैं, address of A double R, मेरे एरे का नाम, और उसके अंदर मुझे सिंपली लिखना होता है आई। ठीक है, ये करना चाह रहा हूँ। अभी मैं स्कैन कर रहा हूँ, प्रिंट नहीं करा रहा। अगर इस प्रोग्राम को मैं सेव करके कंपाइल करता हूँ तो देखते हैं क्या होता है। अच्छा, ये तो I declare नहीं था, इसको तो मैं यहाँ डिक्लेयर कर लेता हूँ, ये कोई बड़ा इशू नहीं है। दोबारा से कंपाइल करता हूँ, असल इशू क्या है, सेमीकोलन कर लिया। ठीक है, तो अब असल इशू हमारे सामने क्या आ रहा है, क्या कह रहे हैं कि लाइन नंबर टेन पे एक इशू है आपके पास। लाइन नंबर टेन है ये वाली, कह रहे हैं I S O C ninety forbids variable length of array. तो एरे का तो पहली बात ये है, और जब मैंने एरे पढ़ाया था आपको क्लियरली ये बात बार बार बताई थी कि एरे के ब्रैकेट्स के अंदर कभी भी वेरिएबल नहीं आता, एरे, एरे का साइज हमेशा कांस्टेंट होना चाहिए। क्यों कांस्टेंट होना चाहिए? क्योंकि एरे एक स्टैटिक डेटा स्ट्रक्चर है, यानी इसकी मेमोरी एलोकेशन कंपाइल टाइम पे ही होगी, रन टाइम पे आप इसकी मेमोरी एलोकेशन नहीं कर सकते। मैं इस वक्त क्या कर रहा हूँ, देखें अभी मैंने कोड लिखा, अगर मैं आपसे पूछूं मुझे बताएं एरे का साइज क्या है, आप नहीं बता सकते। इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के तहत आप नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते? क्योंकि मैंने एरे के लिए मेमोरी एलोकेट नहीं कराई हुई अभी कि कितनी चाहिए। तो ये मसला है कि इसलिए मैंने यहाँ पे वेरिएबल लिखा कि मैं रन टाइम पे लूँगा, और रन टाइम पे करने के लिए मुझे सी ने मना कर दिया, अलाउ नहीं है, आप एरे के साथ ऐसा नहीं कर सकते। मैंने कहा अच्छा कोई मसला नहीं है, मैं काम करता हूँ, इसको शुरू में ही डिक्लेयर करा देता हूँ जैसे कि हमेशा से कराता आया हूँ, और यहाँ पर बड़ा सा नंबर लिख लेता हूँ, उसे मैंने फिफ्टी रख लिया। अब ये प्रोग्राम चल जाएगा, क्योंकि रख तो मैं फिफ्टी रहा हूँ, लेकिन बाद में मैं उसमें से कितने यूटिलाइज़ करूँ ये डिपेंड करेगा यूज़र रन टाइम पे जो बात है। अब एरर नहीं आएगा, ठीक है। तो ये प्रोग्राम अब चल जाएगा, लेकिन इसमें यह है कि अगर यूज़र ने इसे दस स्टूडेंट का तो फोर्टी वेस्ट हो जाएगा और मेरी मेमोरी एफिशिएंटली यूटिलाइज नहीं होगी। तो फिर इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है कि मैं यहाँ पे आपके सामने मैंने एक काम करता हूँ, वापस इसको नीचे ही ले आता हूँ ताकि आपको बात समझा सकूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं नम लिखता हूँ तो ये पहले तो यही लिख के दिखा देता हूँ आपको कि इस वक्त इसमें कोई कंपाइलेशन एरर है या नहीं है? क्या कह रहे हैं? मिक्स डिक्लेरेशन ऑफ कोड। अच्छा, ये एक और चीज़ कह रहा है कि मैंने ऊपर नीचे डिक्लेरेशन की हुई है, मिक्स डिक्लेरेशन ऑफ कोड। अच्छा, लेकिन असल इशू क्या है कि मैं यहाँ पे नम लिख देता हूँ तो ये एक इशू क्रिएट कर रहा है और वो है ये वाला। ठीक है, तो ये कह रहा है कि आप यहाँ पे ये लाइन नहीं लिख सकते, तो यहाँ पे मैं इस लाइन को रिप्लेस कर देता हूँ किस लाइन से, यहाँ पे मैं एक लाइन लिख लेता हूँ और उस लाइन का नाम लेता हूँ मैं P T R equals to malloc, और यहाँ पे लिख लेता हूँ साइज ऑफ I N T. ठीक है, और कितने मुझे मेमोरी एलोकेशन करानी है, नम करानी है, तो मैं नम से इसको सिंपली मल्टीप्लाई कर देता हूँ। लेकिन ये मैंने किया है पी टी आर लिखा है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे मैलॉक का फंक्शन लिखा है, साइज ऑफ लिखा है, तो इसके लिए मुझे एक लाइब्रेरी चाहिए, hash include S T D L I B dot H. ये मैलॉक के लिए लाइब्रेरी आ गई। ठीक है, मैलॉक के लिए लाइब्रेरी आ गई, लेकिन ये पी टी आर जो मैंने लिखा है ये तो डिक्लेयर ही नहीं है कहीं, तो इसको मैंने ऊपर टॉप पे ही डिक्लेयर कर दिया। लेकिन ये एक पॉइंटर है तो पी टी ये अलग से कर देता हूँ ताकि आपको इसकी डेटा टाइप दिखाई दे, I N T pointer P T R. ठीक है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पॉइंटर मैं इंट के बाद लगाऊं या ऐसे लगाऊं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं फ़िलहाल इस जगह लगा देता हूँ। तो इसकी डेटा टाइप है इंटीजर पॉइंटर। तो मैं इंटीजर पॉइंटर क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैंने बताया था कि पॉइंटर्स में टाइप से फ़र्क क्या पड़ता है, जब आप प्लस प्लस करते हैं तो ये फ़र्क आता है। अगर करेक्टर टाइप का होगा तो प्लस प्लस का मतलब प्लस वन की जंप है, प्लस अगर इंटीजर का है तो प्लस प्लस का मतलब फोर की जंप है। तो इस वजह से मुझे पॉइंटर की टाइप लिखनी है। तो इंटीजर पॉइंटर में ये जो पी टी आर इसकी टाइप इंट पॉइंटर है, तो जब मैं इसको टाइप कास्ट करूँगा मेमोरी एलोकेशन के बाद तो इसकी डेटा टाइप भी क्या लिख दूंगा, इंटीजर पॉइंटर। तो बस ये इस वजह से लिखा गया है क्योंकि यहाँ पर ये लिखा हुआ है, तो आपने इसके साथ भी टाइप कास्टिंग में यही लिख दिया। आप करेक्टर पॉइंटर करोगे तो आप करेक्टर कर दें, फ्लोट पॉइंटर करोगे तो फ्लोट कर दें, या अपनी मर्जी की कोई डेटा टाइप का पॉइंटर कर रहे होंगे तो आप वो भी कर सकते हैं। और ये तकरीबन सब जगह सेम ही होती है, जो चीज़ मैं यहाँ लिखता हूँ वही इसकी डेटा टाइप होती है, और यहाँ पे उसी डेटा टाइप का साइज़ ला रहा होता हूँ, लेकिन यहाँ पे पॉइंटर नहीं लिखना। यहाँ पे मुझे ये बताना है कि मैं एक्चुअली किस टाइप का डेटा स्टोर करना चाह रहा हूँ, तो उसका साइज़ चाहिए। यहाँ पे मुझे पॉइंटर का साइज़ नहीं चाहिए। पॉइंटर का साइज़ तो चाहे कोई सा भी पॉइंटर हो, आपको बताया गया था कि इंटीजर हो, करेक्टर, फ्लोट हो, हर पॉइंटर का साइज़ सेम होता है। तो मुझे पॉइंटर का साइज़ नहीं चाहिए, यहाँ पे मुझे पॉइंटर जिस वैल्यू को रेफर करेगा, पॉइंट करेगा, उसका साइज़ चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इंटीजर का साइज़ लिखा है जो कि होगा, इस प्लेटफॉर्म पे कुछ भी हो सकता है, वो आते हैं। तो मैंने सिर्फ ये चेंजेस किए हैं, एरे की बजाय ये लाइन से रिप्लेस कर दिया है। अब अगर मैं सेव करके कंपाइल करता हूँ, देखते हैं स्टिल कोई एरर है।
अच्छा, अब एरर दूसरा है, चूँकि मैंने एरे को हटा दिया और यहाँ पे एरे के बजाय मुझे यूज़ करना पड़ेगा पीटीआर का वर्ड, मैंने वर्ड यूज़ किया हुआ पीटीआर, तो ये पीटीआर कर देता हूँ और देखता हूँ कोई इशू आता है या नहीं। ठीक है, तो अब आप देख रहे हैं कोई एरर नहीं है मेरे प्रोग्राम में, तो ये प्रोग्राम मेरा सही चल रहा है। लेकिन चूंकि मैं पीटीआर यूज़ कर रहा हूँ तो इट्स बेटर कि मैं कौन सी नोटेशन यूज़ करूँ, पॉइंटर नोटेशन यूज़ करूँ, और वो इस तरीके से लिखी जाएगी। P T R plus I is same as address of P T R I, ये दोनों इक्विवेलेंट है। लेकिन ये वाली नोटेशन जो है ये एरे नोटेशन है और ये वाली नोटेशन जो है ये पॉइंटर नोटेशन है। तो मैं चाह रहा हूँ कि आपको थोड़ा सा पॉइंटर नोटेशन का भी पता चले, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पॉइंटर नोटेशन लिख दी है। लेकिन ध्यान रहे P T R plus I एक एड्रेस है, क्योंकि पी टी आर बताया गया था ना आपको कि उसमें क्या होता है, बेस एड्रेस होता है या एड्रेस आता है विदाउट स्टार, और स्टार के साथ क्या होता है, वैल्यू आती है। ठीक है, तो अब इस प्रोग्राम में कोई एरर नहीं है, ये रन टाइम पे चल सकता है। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं कोई क्यूरी है, नहीं कोई क्यूरी तो नहीं है। तो यहाँ पे लेते हैं छोटा सा ब्रेक और ज्वाइन करते हैं थोड़ी देर में। ओके, क्लास को रिज्यूम कर लेते हैं। ब्रेक से पहले हमने यहाँ तक प्रोग्राम बना लिया था और इसमें हमने ये बात देख ली थी कि हमारे पास जो कंपाइलेशन एरर आ रहा था, अगर एरे को मैं Dynamic Memory Allocate कराने की कोशिश कर रहा था उसे रिमूव कर लिया था। मैलॉक का बेसिक सिंटेक्स हमने लिख लिया था और इससे हमने मेमोरी एलोकेट करा ली थी। हमने इस प्रोग्राम को रन नहीं किया था क्योंकि अब ये प्रोग्राम कंप्लीट नहीं है, रन करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो पहले इस प्रोग्राम को कंप्लीट कर लेते हैं, फिर इस प्रोग्राम को रन करके इन एक्शन देखेंगे कि ये प्रोग्राम कैसे काम करता है। तो प्रोग्राम क्या है कि मैंने यूज़र से पूछना है पहले नंबर ऑफ़ स्टूडेंट, उतनी मेमोरी एलोकेट करानी है और एक सेफ्टी चेक होता है, यूजुअली बेहतर है कि आप लगा लें क्योंकि इट्स नॉट हंड्रेड परसेंट गारंटीड कि मैं मेमोरी एलोकेट कराऊं और मेमोरी एलोकेट हो जाए। ऐसा भी हो सकता है कि मेमोरी एलोकेशन रिजेक्ट कर दी जाए इस बेस पे कि आपके सिस्टम में मेमोरी है ही नहीं तो एलोकेट कैसे हो। तो कभी कभार ये रिजेक्शन भी हो जाती है, लेकिन नॉर्मली रिजेक्शन होती नहीं है, लेकिन इट्स बेटर कि आप चेक कर लें। अगर पीटीआर के अंदर वैल्यू आपके पास आ जाती है नल, ठीक है, आई थिंक कैप्स में नहीं होता, स्मॉल में ही है, पीटीआर में कैप्स में, ठीक है, नल आ जाती है। Null is a special keyword जिसका मतलब होता है कि नथिंग, सिंपल वर्ड्स में नथिंग। अगर आपको मेमोरी एलोकेशन में पॉइंटर में कोई वैलिड एड्रेस नहीं मिलता तो नल मिल जाता है। नल ये रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि इसके पास कोई भी वैलिड चीज़ नहीं है। तो अगर ये नल हो जाता है तो आप अपने प्रोग्राम को यहीं पे एंड कर दें और आगे प्रोसेस ना करें क्योंकि काम नहीं बना। इससे यूज़र को मैसेज दे दें कि मेमोरी एलोकेशन फेल हो गई है और उसके बाद एंड कर दें। तो ये प्रोग्राम भी आप दो तरीके से कर सकते हैं। आप यहाँ पे इफ़ लगाएं और मैसेज दे दें यूज़र को प्रिंटफ और मैसेज दे दें ताकि उसको इन्फॉर्मेशन रहे कि आखिर मेरा प्रोग्राम एंड क्यों हो गया। तो आप कह दें मेमोरी एलोकेशन फेल, ये रीज़न दें और that's it, आप अपना प्रोग्राम क्विट कर सकते हैं आप। और क्विट करने का दो तरीके हैं, या तो मैं यहीं पे रिटर्न ज़ीरो कर दूं तो मेरा प्रोग्राम यहीं पे एंड हो जाएगा, मज़ीद नीचे कुछ भी लिखा होगा, चूँकि रिटर्न स्टेटमेंट आ गया तो ये सारे के सारे स्टेटमेंट अवॉइड हो जाएंगे, स्किप हो जाएंगे, आएंगे नहीं, यानी कभी भी मैं इस स्टेटमेंट पे जाऊंगा नहीं क्योंकि यहीं से मैं रिटर्न हो गया हूँ तो यहीं से मैं वापस चला जाऊँगा। यानी ये स्टेटमेंट जो यहाँ पे होना था ये मैंने इसको पहले ही कर दिया अगर मेरी मेमोरी एलोकेशन फेल होती। तो एक तरीका तो ये है करने का, या दूसरा तरीका ये है मैं इफ़ के साथ एल्स लगा देता हूँ, इफ़ ऐसा हो तो ये हो जाए, एल्स मैं एल्स भी कर लेता हूँ। इधर एल्स में क्या करना चाह रहा हूँ मैं, एल्स में मैं ये करना चाह रहा हूँ कि बाकी अगर जो अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो ये सारा काम हो, यानी अगर पीटीआर में नल नहीं है तो इसका मतलब पीटीआर में कोई वैलिड चीज़ आ गई है और वैलिड चीज़ का मतलब है कि मैं आगे प्रोसेस कर सकता हूँ। यानी इस तरीके से भी ये किया जा सकता है। अगर इफ़ की कंडीशन ट्रू हुई तो मेमोरी एलोकेशन फेल्ड कहूँगा, कंडीशन फॉल्स हो गई तो मैं ये सारे काम करूँगा। और ये सारे काम क्या हैं कि अब मैं यूज़र से इनपुट ले सकता हूँ और फिर उसके बाद क्या-क्या करना था मुझे इनपुट लेने के बाद उसका से एग्जांपल जो मेरे पास है वो तो सिंपल सम की है, ठीक है। तो मेमोरी एलोकेशन अगर मेरी सक्सेसफुल रही है तो फिर मुझे क्या करना चाहिए, यूज़र से इनपुट लेना है, यहाँ तक हम पहले लिख चुके हैं, और उसके बाद सिंपली मुझे क्या करना है, उसका सम करना है और सम करके डेफिनेटली रिजल्ट को डिस्प्ले कराना है। तो सम कर लेते हैं हम और फिर डिस्प्ले करा देते हैं। तो सम वाला पार्ट हम कर चुके हैं, एंटर स्टूडेंट, ठीक है, ये हो गया। अब हमारे पास है सेम यही काम है, लूप यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, बस लूप के अंदर जो है बदल देंगे हम बॉडी। तो इस मरतबा मुझे क्या करना है, सिर्फ सम करना है और सम एक ही स्टेटमेंट है, और सम जब भी मैं करता हूँ तो लिखता हूँ सम प्लस इक्वल्स टू या चलें ऐसे लिख लेते sum equals to sum plus. अब मुझे सम में क्या करना है प्लस, सम में मुझे करना है हर एलिमेंट को प्लस, यानी अगर मैं ऐसे लिखूं तो मुझे लिखना है पी टी आर आई, ये चीज़ ऐड करनी है, ठीक है, P T R I add करना है और सम मुझे डिक्लेयर कराना पड़ेगा, और जब भी मैं ऐसे लिखता हूँ तो मुझे उसको इनिशियलाइज भी ज़ीरो से कराना पड़ता है, तो सम को मैंने ऊपर ज़ीरो से इनिशियलाइज भी करा दिया, ठीक है। तो सम इक्वल्स टू ज़ीरो से इनिशियलाइज हुआ हुआ है, तो मैं ये वाली लाइन लिख सकता हूँ। अब मुझे यहाँ पे ये लिखना है, यानी हमेशा इसमें ऐड करना है P T R I without address operator, यानी ये इक्विवेलेंट किसके है ये बता देता हूँ। तो ये तो मैं लिखना नहीं चाहूँगा, ये चीज़ भी हो गई, मैंने यहाँ लिख दी कमेंट में कि ये होता है P T R I array notation. इसको मैं पॉइंटर नोटेशन में कैसे लिखूँगा, तो पॉइंटर नोटेशन में मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ पी टी आर प्लस आई, ये बताएगा कि मुझे ये एक पर्टिकुलर एड्रेस है और इस एड्रेस पे मौजूद चूँकि मुझे क्या चाहिए, वैल्यू चाहिए, तो वैल्यू के लिए मुझे क्या करना पड़ता है, इस पे लगाना पड़ता है स्टार, ठीक है। कीप इन माइंड ये स्टार पॉइंटर का है, मल्टीप्लिकेशन का नहीं है। यहाँ पे क्लियर रही है कि ये चीज़ पॉइंटर के लिए यूज़ हो रही है, ठीक है। तो ये सम हो गया, और उसके बाद जब सम कैलकुलेट हो जाएगा तो मैं यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ, प्रिंट एफ सिंपली, और न्यू लाइन में कर लेते हैं sum equals to percent D and sum यहाँ पे हमने प्रिंट करा दी। कंपाइल करके देख लेते हैं, कोई एरर तो नहीं है। अच्छा, सी स्टाइल कमेंट्स का ये कह रहा है, तो चले मैं इस कमेंट्स को ऐसे हटा देता हूँ। ये सी के कमेंट होते हैं जो सिंगल लाइन होते हैं, और ये कहता है कि मल्टी लाइन करें आप। कंपाइल कर लेते हैं, तो अब आप देखें कोई एरर नहीं है। तो वो कमेंट्स पे दे रहा था एरर, तो इसका मतलब है कि मैं वो वापस लिख देता हूँ। अब आप समझ गए कि वो जो वार्निंग आ रही है वो कमेंट्स की हैं और उसे इग्नोर किया जा सकता है, एक्चुअल कोड में मेरे कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो ये इसको मैंने किया रन, इस प्रोग्राम को कर लेते हैं रन। तो एंटर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कहा जा रहा है। अच्छा, थोड़ा सा प्रोग्राम को चलो थोड़ी देर में कर लेते हैं, सही थ्री कह देता हूँ। तो इसने बोला स्टूडेंट वन का डेटा एंटर करें, सही है फाइव नंबर आ गया, इसका टोटल सेवन ले लिया, सात पाँच बारह हो चुके हैं, और बारह में नौ डालें तो ट्वेंटी वन। तो सम आपने देखा इसका ट्वेंटी वन आया है जो कि सही है। अच्छा, थोड़ा सा प्रोग्राम को स्ट्रक्चर को हम सही कर लेते हैं, कहीं कहीं लाइन ब्रेक्स डाल देते हैं और फिर तो क्लीन करके आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं। एंटर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स और इसके आगे थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं, स्टूडेंट्स आ गए और उसके बाद मेमोरी एलोकेशन फील्ड पे भी लाइन चेंज डाल देते हैं अगर इनकेस हो जाए, और फिर हर मर्तबा यहाँ पर भी हम, लेकिन फिर दो दो लाइन चेंज आ जाएंगी, रहने देते हैं। सही कोड को क्लीन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक ही स्टेटमेंट है तो मुझे ये कर्ली ब्रेसेस की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ से हटा देता हूँ। तो ये कर्ली ब्रेसेस मैंने यहाँ से हटा दी। डिफ़ॉल्ट है कि एक ही स्टेटमेंट है वही होगा इसके अंदर। और यहाँ पे देखा जाए तो इसमें भी यही वाली बात है, एक ही स्टेटमेंट है तो मैं इसको भी यहाँ से हटा देता हूँ ब्रेसेस को। बाय डिफ़ॉल्ट एक स्टेटमेंट तो इफ़ का पार्ट है ही है। कोड को थोड़ा क्लीन कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से भी ये इंट पॉइंटर में एक ही लाइन में भी लिख सकता हूँ, अलग से भी लिख सकता हूँ। तो मैं इसको भी ले जाता हूँ इस लाइन में और इससे पहले लगा लेता हूँ पी टी आर, ठीक है, एक ही बात है। तो सारे वेरिएबल मैंने एक लाइन में कर लिए, बेहतर है, साफ लग रहा है। उसके बाद मैंने यूज़र नंबर ऑफ इनपुट पूछा, उसने मैंने मेमोरी एलोकेट कराई। यहाँ पे एक्चुअली हो रही है हमारे पास Memory Allocation, ठीक है। और उसके बाद मैंने ये चेक किया कि मेमोरी एलोकेशन फेल तो नहीं हो गई, अगर फेल हो गई है तो that's it, ये मैसेज दूंगा। और इसके बाद जाहिर सी बात है पूरा का पूरा एल्स ब्लॉक स्किप होगा और मैं कहाँ जाऊँगा, इस रिटर्न स्टेटमेंट पर आ जाऊँगा। लेकिन अगर फेल नहीं होगी तो मैं यूज़र से इनपुट लूँगा इस तरीके से, उसके बाद सम करूँगा इस तरीके से और रिजल्ट डिस्प्ले करा दूँगा, ठीक। अच्छा, थोड़ी सी डिस्ट्रैक्शन हो रही है हमें इन वार्निंग की वजह से जो हमारे कमेंट्स पे आ रही है, तो हम एक काम कर लेते हैं, ये वार्निंग जो मैंने ऑन की थी इनिशियली इसको मैं ऑफ कर देता हूँ दोबारा से, यहाँ से आके सेटिंग में वार्निंग, तो ये मैंने ऑफ कर दी। मैंने एरे के वार्निंग को पिक करने के लिए ऑन किया था, लेकिन इसने कमेंट्स की भी पिक कर रहा है तो मैंने इसे हटा दिया, ठीक है। अब हमारे पास ये वार्निंग नहीं। इस प्रोग्राम का दोबारा से रन कर लेते हैं। तो एंटर नंबर ऑफ स्टूडेंट, अब मैं इसमें फाइव स्टूडेंट अगर एंटर कर दूं तो, तो आप देखें इसने मुझसे पूछा पहले स्टूडेंट के मार्क्स बताएं, दूसरे के बताएं, तीसरे के बताएं, चौथे के बताएं, पांचवें के बताएं। तो इसने पांच स्टूडेंट का पूछा। मैं यहीं पे अगर फिर दोबारा से इस प्रोग्राम को रन करता हूँ, देखिए कुछ चेंज नहीं कर रहा। मैंने इस प्रोग्राम में अब लिख दिया सेवन, तो पहले के बताएं, दूसरे के बताएं, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे के और सातवें के। तो इसने सात स्टूडेंट के लिए काम किया। फिर से दोबारा से रन करता हूँ, देखिए कुछ चेंज नहीं करा, सिर्फ मुझे करना है दो स्टूडेंट्स के लिए, एक स्टूडेंट और दो स्टूडेंट।
तो ये दो स्टूडेंट के लिए काम कर। तो आप अगर देखें तो मेरा कोड हर सिचुएशन में काम कर रहा है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट मैं दो कर दूं, मैं नंबर ऑफ स्टूडेंट चार कर दूं, दस कर दूं, मैं पचास करूंगा तब भी काम करेगा। थोड़ा सा मैं आपको करके दिखा भी देता हूँ कि ये पचास के लिए भी काम करता है, लेकिन मैं पचास का डेटा एंटर करूँगा नहीं, मैंने इसको पचास कर दिया और मैं इस पर कोई भी रैंडम डेटा दे के एंटर करता रहता हूँ। आप देखें इट्स गोइंग ऑन, ठीक है, पचास तक चला जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इसे, जितना मर्ज़ी मैं नंबर दे दूँ ये प्रोग्राम काम करेगा। Twenty nine, thirty, thirty one, मैं सिर्फ एक आपको बड़ा सा नंबर देकर उसमें कोई भी डेटा एंटर करके दिखा रहा हूँ कि देखिए फिफ्टी तक ही जाएगा, फोर्टी नाइन एंड फिफ्टी, ठीक है। तो इट मीन्स कि मेरा प्रोग्राम स्केलेबल है, चाहे मैं इस पर जो भी नंबर एंटर करूँ ये उस लिहाज से अपने आप को स्केल कर रहा है। ये एरे के बगैर बनाया गया प्रोग्राम है, ठीक है। तो ये एरे के बगैर बनाया हुआ प्रोग्राम है और इसमें अगर आप इस कोड को देखें तो इस कोड में अगर मैं आपको थोड़ा दिखाऊं, स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं। आप मुझे देख के बताएं कोड से कि आप कोड देख के बता सकते हैं कि इसमें इसने कितनी मेमोरी एलोकेट कराई है फॉर दिस पर्टिकुलर एरे या जो हम पीटीआर कह रहे हैं। आप इस कोड को देख के बता सकते हैं कहीं कोई नंबर लिखा हुआ है? तो देखा जाए तो ना मैंने यहाँ पे कोई नंबर लिखा कि भाई पीटीआर फिफ्टी साइज़ लेगा या हंड्रेड लेगा, कुछ नहीं है ना। यहाँ पे मुझे देख के पता लग रहा है कि यूज़र नम के अंदर कितनी वैल्यू एंटर करेगा, कोई आइडिया नहीं। तो मुझे ये भी नहीं पता कि नम के अंदर कितनी वैल्यू आएगी, तो ये भी नहीं मैं कह सकता कि कितनी मेमोरी एलोकेट होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हो रही है मेरे पास Dynamic Memory Allocation, ठीक है। लेकिन ये मैं अभी बता ही नहीं सकता कि कितनी होगी क्योंकि कोड में ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन है ही नहीं। फिर मैं ये भी नहीं बता सकता कि लूप कितनी दफ़ा चलेगी और ये कितनी दफ़ा ये पी टी आर आई होगा। फिर ये भी नहीं बता सकता कितनी दफ़ा सम होगा, जितने नंबर होंगे उतना ही होगा और इवेंचुअली मेरे पास सम का रिजल्ट आ जाएगा। तो आपने देखा मैंने अपने कोड में कहीं पे भी कोई नंबर फिक्स नहीं किया, तो कंपाइल टाइम पे ये कोई भी मेमोरी एलोकेशन नहीं करेगा। यानी कंपाइल टाइम पे पी टी आर के पास क्या होगा, नल ही होगा। यानी कंपाइल टाइम पे पी टी आर के पास क्या होगा, नल होगा। इस बात को कैसे हम प्रूव कर सकते हैं, अगर मैं चलें ये कर देता हूँ, ठीक है, एलोकेशन वाली लाइन हटा देता हूँ और रन करके देखते हैं अपने प्रोग्राम को। एंटर नंबर ऑफ स्टूडेंट फाइव, अच्छा नल नहीं है क्योंकि मेरे ख्याल से भी हमने प्रोग्राम को रन किया हुआ है, तो उसके बाद वही मेमोरी एलोकेशन आ गई। चलो इसको थोड़ी देर में आके रिविजिट करते हैं, पहले मैं एक चीज़ चेक कर लेता हूँ।
क्योंकि कोई गार्बेज वैल्यू आई हुई है इसके पास और गार्बेज में ज़ाहिर सी बात है कोई ना कोई नंबर होगा, उस नंबर को एज एड्रेस ट्रीट कर रहा है। लेकिन फ़िलहाल इस चीज़ को यहाँ रोकते हैं और वो उसी चीज़ पे फोकस करते हैं जो कर रहे थे कि मैंने अपने प्रोग्राम में कहीं कोई नंबर नहीं लिखा। और ये प्रोग्राम मेरा स्केलेबल है, मैं तीन के लिए काम करूँ, पचास के लिए काम करूँ, पचास हज़ार के लिए भी काम करूँगा, तब भी ये काम करेगा। तो इस बात को लेकर अगर किसी के जहन में कोई क्यूरी कन्फ्यूजन हो तो वो पूछ सकता है, और क्लियर है तो वो भी बता दे, क्योंकि फिर आगे मैं दूसरी एग्जाम्पल पे जाने वाला हूँ। जी क्लास, कोई कंफ्यूजन, कोई क्यूरी? चलें, उम्मीद करता हूँ कंफ्यूजन क्यूरी नहीं है। तो वापस लेक्चर की तरफ चलते हैं। ये प्रोग्राम हमने बना के देखा और ये प्रोग्राम सही काम कर रहा है। मज़ीद अगर हमारे लेक्चर में देखा जाए तो सेकंड फंक्शन है कैलॉक, और कैलॉक का सिंटेक्स को अगर आप ध्यान दें तो कैलॉक और मैलॉक के सिंटेक्स में थोड़ा सा फ़र्क है। ये सब कुछ वैसे ही, सिर्फ फ़र्क क्या है कि ये चीज़, ठीक है, वहाँ पे मैं एन को मल्टीप्लाई करता था साइज़ ऑफ ब्लॉक से, क्योंकि मैलॉक का जो इनपुट था फंक्शन का वो एक ही था, कैलॉक के जो इनपुट पैरामीटर हैं या आर्गूमेंट्स हैं वो दो हैं। ठीक है, पहली चीज़ तो ये बताता है कि आपको एन यानी नंबर ऑफ ब्लॉक्स बताएं कितने चाहिए, और ये बताएं कि ईच ब्लॉक का साइज़ क्या होगा। ठीक है, ईच ब्लॉक का साइज़ बताएं और कितने ब्लॉक्स चाहिए ये बताएं। तो बेसिक डिफरेंस क्या है मैलॉक और कैलॉक का कि calloc function allocate, malloc function allocate करता है सिंगल ब्लॉक, जबकि कैलॉक फंक्शन एलोकेट करता है मल्टीपल ब्लॉक्स। लेकिन जब मैं इनको यूज़ करता हूँ तो इनके प्रोग्राम में कोई और चेंजेस नहीं आती, बिल्कुल वैसी जैसे मैलॉक यूज़ हुआ है वैसे ही हुआ है। लेकिन एक बुनियादी डिफरेंस ये है कि मैलॉक करता है आपके पास सिंगल ब्लॉक और कैलॉक करता है आपके पास मल्टीपल ब्लॉक्स। एक ये डिफरेंस है। और दूसरा डिफरेंस ये है कि जब मैं मैलॉक से मेमोरी एलोकेट कराता हूँ तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट गार्बेज पड़ा होता है, जबकि कैलॉक से जब मैं एलोकेट कराता हूँ तो उसमें सारे के सारे ज़ीरोज़ होते हैं। इस बात को भी हम वेरीफाई कर लेंगे कि ऐसा ही है या नहीं। तो फ़र्क सिर्फ ये आता है मैलॉक और कैलॉक का कि जब मैं कैलॉक से मेमोरी एलोकेट कराता हूँ तो से मैंने एन लिखा था फाइव, तो मेरे पास इस तरह का एक ब्लॉक नहीं बल्कि छोटे छोटे फाइव ब्लॉक्स जो कि कंसेक्यूटिव लोकेशन में होंगे वो मुझे मिलेंगे। तो कैलॉक में ये सूरत हाल होती है कि मुझे नंबर ऑफ ब्लॉक्स की क्लियरली सेपरेशन होती है कि ये भाई पांच ब्लॉक हैं और हर ब्लॉक का साइज़ जो है वो साइज़ ऑफ जो भी आपने दिया साइज़ ऑफ इंटीजर दिया तो इंटीजर का साइज़ आ जाएगा, साइज़ ऑफ करेक्टर दिया तो करेक्टर का साइज़ आ जाएगा। तो इस तरीके से ये बस फ़र्क है कि ये सेपरेशन इसमें हुई होती है लॉजिकली, ठीक है। लेकिन बात मैंने जैसे कि बताई, चूँकि इंटीजर पॉइंटर लिखा होता है तो मैं प्लस प्लस मैलॉक में करूँ या कैलॉक में करूँ, जंप होके वो यही सेपरेशन पर आते हैं। यानी मैलॉक में भी प्लस प्लस कर रहा था तो ये जो लाइन लाइन यहाँ पे बनी हुई है वो इसी पे ही आता था, उसमें तो वो लाइन लॉजिकली हो ना हो। तो वर्किंग में एज सच कोई फ़र्क नहीं आता, लेकिन एक बुनियादी डिफरेंस ये है। और दूसरा डिफरेंस ये है कि जब भी मैं मेमोरी एलोकेट कराता हूँ कैलॉक से तो हर ब्लॉक के अंदर इनिशियलाइज हो जाता है ज़ीरो। तो ये एक बेटर चॉइस है हमारे लिए कैलॉक हम यूज़ करें, क्योंकि इसमें इनिशियल वैल्यू पता होती है ज़ीरो है और that make sense. जबकि मैलॉक में गार्बेज होता है तो उसमें अगर हमें कुछ डिसाइड करना हो तो गार्बेज की बेस पे डिसाइड नहीं हो सकता। तो calloc is a suitable, more suitable choice than malloc जब हम मेमोरी एलोकेशन करें। तो मैं ख़ुद भी कैलॉक ही प्रेफर करता हूँ, तो आप लोगों को भी रिकमेंड यही करूँगा, यानी कि इस प्रोग्राम में मैं मैलॉक के बजाय बेहतर है क्या यूज़ कर दूँ, कैलॉक यूज़ कर दूँ, ठीक है। तो कैलॉक यूज़ करेंगे तो सिंटेक्स में क्या चेंज आएगा, यहाँ मल्टीप्लाई नहीं करना मुझे। कैलॉक का सिंटेक्स क्या होता है कि इन दोनों के दरमियान कॉमा होगा, ठीक है। कैलॉक का सिंटेक्स क्या है, कॉमा होगा। पहला पैरामीटर बता रहा है साइज या नंबर ऑफ एलिमेंट, दूसरा बता रहा है कि किस चीज़ का, कि हर ब्लॉक का साइज क्या होगा। ये बता रहा है नंबर ऑफ ब्लॉक्स, कितने नंबर चाहिए, और ये बता रहा है कि साइज ऑफ ईच ब्लॉक क्या होगा। तो ये सिंटेक्स चेंज करके प्रोग्राम को रन करके देख लेते हैं। स्टिल मेरा प्रोग्राम काम कर रहा है या नहीं देख लेते हैं। फाइव एंटर किया, one two three four five, still काम कर रहा है। तो प्रोग्राम में आपने देखा मैंने मैलॉक को कैलॉक से रिप्लेस कर दिया, मेरा प्रोग्राम स्टिल काम कर रहा है, ठीक है। तो स्टिल वर्किंग। तो मैलॉक और कैलॉक में फ़र्क अगर पता करना चाहें तो एक काम ये कर लेते हैं कि हम यहाँ पे एक प्रिंट करा के लूप देख लेते हैं कि इनकी इनिशियल वैल्यूज़ क्या हैं, और वो हम ऐसे देख सकते हैं कि ये लूप को मैं यहाँ से पिक करता हूँ और एलोकेशन के बाद ले आता हूँ फ़ौरन, और एलोकेशन के बाद सिंपली मैं करा देता हूँ उसमें प्रिंट, और क्या प्रिंट करा देता हूँ, इनके अंदर जो भी वैल्यूज़ हैं वो प्रिंट हो जाए। सिंपली मुझे प्रिंट कराना है और प्रिंट क्या होगा, value at percent d is percent d, ठीक है, या percent d value is और इधर क्या प्रिंट कराना पड़ेगा मुझे, पॉइंटर लगाना ज़रूरी है और पी टी आर प्लस आई, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ गेट सी एच ताकि मेरा प्रोग्राम थोड़ी देर वेट कर सके मेरी की प्रेस करने का। और गेट सी एच डाला है तो यहाँ पे hash include I O dot H, compile execute. मैंने सिर्फ कहा से सिक्स, अच्छा लाइन चेंज नहीं करी, लाइन चेंज कर लेता हूँ ताकि और बेहतर रहे। ठीक है, कंपाइल एंड एग्जीक्यूट। मैंने सिक्स कहा तो देखें value one is zero, value two is zero, सारी की सारी वैल्यू इसमें ज़ीरो आ रही है। लेकिन अगर मैं इसी प्रोग्राम को मैलॉक से करता, वापस अगर मैं यहाँ पे मैलॉक लिख दूँ तो आप देखेंगे कि वैल्यू ज़ीरोस नहीं आएंगी, कुछ भी आ सकती हैं। अब गार्बेज में ज़ीरो भी आ सकता है और कोई और डेटा भी आ सकता है। Let's see क्या आता है हमारे पास, टोटली रैंडम आएगा। इसने इस केस में भी ज़ीरो दे दिया क्योंकि अभी हमने जो मेमोरी एलोकेट कराई थी वही मेमोरी हमें दोबारा से मिल गई है। लेकिन आ, हमेशा ऐसा नहीं होगा। मैंने जैसे कि बताया था गार्बेज है, गार्बेज का मतलब है कुछ भी हो सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है, लेकिन हमेशा ज़ीरो नहीं मिलेगा। अभी हमें ज़ीरो इसलिए मिल रहा है कि हमने कैलॉक पहले रन कर ली तो वही मेमोरी लोकेशन में पहले से ज़ीरो थे, उसने हमें ज़ीरो ही दे दिए। गार्बेज क्या होता है कि प्रीवियसली स्टोर वैल्यू, प्रीवियसली अभी हमारे केस में ज़ीरो थी तो उसने ज़ीरो ही हमें रिटर्न कर दी। ठीक है, लेकिन कैलॉक यूज़ करने का मैंने आपको फ़ायदा बाकायदा बता दिया कि ये है, और दूसरा ये है कि इसका सिंटेक्स भी आपके सामने है, बेहतर है कि इसमें कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है। और अभी हमारे केस में ये बात प्रूफ नहीं हो सकी कि ये दोनों आ, अलग ज़ीरो एलोकेट करते हैं नहीं, लेकिन आप कहीं पे भी थ्योरेटिकली पढ़ेंगे, रिसर्च करेंगे तो आप देखेंगे हर जगह पे ऐसा ही होगा कि मैलॉक आपको गार्बेज दे रहा होगा। ये तो हमारी छोटी सी एग्जांपल है ना, तो इसमें तो मेमोरी हमें वही चंक से मिली जा रही है, तो वो हमारे पास इनिशियलाइज हुई हुई है। या यूँ समझ लें कि कैलॉक इनिशियलाइज्ड होता है हमेशा ज़ीरो से, और मैलॉक इनिशियलाइज नहीं होता। मैलॉक में सिर्फ डिक्लेयर हो जाती है मेमोरी और आपको कुछ भी मिल सकता है उसके अंदर, ये आपकी लक पर है। यानी आप अगर यूज़र को शुरू में दिखाना चाहते हैं कि सारे एम्प्टी हैं या सारे ज़ीरो हैं तो मैलॉक यूज़ मत करें, कैलॉक करें, क्योंकि कैलॉक दो काम करता है, एक तो मेमोरी एलोकेट भी कराता है और मेमोरी के सारे सेल्स को खुद ब खुद ज़ीरोस भी कर देता है। वैसे फंक्शनैलिटी वाइज दोनों में कोई फ़र्क नहीं है और ये दोनों हमने करके देखे, दोनों से प्रोग्राम एक ही तरह काम करता है, बस थोड़ा सा फंक्शन के सिंटेक्स में इस जगह पर फ़र्क है। तो कैलॉक यूज़ करें या मैलॉक यूज़ करें आपकी मर्ज़ी, लेकिन I prefer कि आप लोग कैलॉक यूज़ करें। ठीक है, तो यहाँ तक उम्मीद करता हूँ कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी।
कोई कंफ्यूजन है क्लास? तो ये सेकंड एग्जांपल देखें, कैलॉक हुई हुई है, पूरा प्रोग्राम वही है, बस कैलॉक कर दिया गया। रीएलोकेशन पे मैं एग्जांपल नहीं करा रहा क्योंकि <clears throat> एक छोटी सी एग्जांपल आप लोग ट्राई कर लीजिएगा, लेकिन समझा देता हूँ इस एग्जांपल को। इस एग्जांपल में हुआ क्या है कि दो साइजेस हैं मेरे पास, मैंने शुरू में एक एरे या साइज़ डिक्लेयर किया एन, एन की मैंने मेमोरी एलोकेट कराई और फिर मैंने उनके एड्रेसेस प्रिंट करा दिए या जो भी था मैंने प्रिंट करा दिया। फिर क्या हुआ, मैंने रन टाइम पर ही अपना जो है एक और मेमोरी एलोकेशन के लिए साइज़ ले लिया जो कि मैंने एन टू में स्टोर किया। अब मेरा देखें ध्यान रहे कि पी टी आर पहले हो चुका है, मेमोरी एलोकेशन पहले हो चुकी है। अब मैंने क्या किया है, पी टी आर को ही नई मेमोरी एलोकेट की यूजिंग रीलॉक फंक्शन, और पहला पैरामीटर इसका दोबारा से पी टी आर है, यानी ये बता रहा हूँ कि इसी वाले पॉइंटर को मुझे रीएलोकेट कराना है और क्या रीएलोकेट कराना है, इसको नया साइज़ दे दें। सिंपली बस ये वाली बात है कि आप इसको नया साइज़ प्रोवाइड कर देंगे और पी टी आर का साइज़ ही है तो इनपुट भी पी टी आर आएगा और नया साइज़ आके असाइन भी किसको होगा, पी टी आर को। तो ये बड़ी सिंपल सी बात है, इसलिए मैं इस एग्जांपल को करा नहीं रहा हूँ। तो टाइम थोड़ा सा शॉर्ट भी है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि रीलॉक की कमांड या फंक्शन रन करने से पहले मैलॉक या कैलॉक रन हुआ होना चाहिए, क्योंकि एलोकेट हुई होगी तो रीएलोकेट करेंगे ना। एलोकेशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं है तो डायरेक्टली आप रीएलोकेशन का फंक्शन यूज़ नहीं कर सकते। बस ध्यान रखने वाली बात यह है, ठीक है। तो रीएलोकेशन इतना हॉट टॉपिक नहीं है, इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। एलोकेशन De-allocation बता दी है मैंने। और अच्छा, असल बात है De-allocation जो है फ्री का फंक्शन, इसकी क्या ज़रूरत है? कह रहे हैं डायनेमिकली मेमोरी एलोकेटेड जो से जो क्रिएट की हुई होती है, आइदर विद कैलॉक करें या मैलॉक, डोंट या doesn't get free on its own, you must explicitly use free to release the memory. यानी ये जो अभी मैंने प्रोग्राम बनाया ये मेरा प्रोग्राम कंप्लीट नहीं है और उसमें बहुत बड़ी मिस्टेक मौजूद है। बहुत बड़ी मिस्टेक कह लें या वो ऐसी है, प्रोग्राम तो चल रहा है लेकिन अगर मैंने वो चीज़ ना की तो मेरा प्रोग्राम जो है आगे चल के मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। और वो नुकसान कैसे पहुंचाएगा, इसमें एक मसला आ रहा है और उस मसले का एक नाम दिया जाता है, उस मसले का नाम है मेमोरी लीक। मेमोरी लीक क्या मसला है? मेमोरी लीक मसला वैसे तो हाई लेवल पे या इस मेरे केस में तो ये मेरा को प्रोग्राम क्लोज हुआ, मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद है, वो स्मार्ट है, वो मेरे प्रोग्राम की सारी मेमोरी वापस ले लेगा, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम लेवल पे या हाई लेवल पे तो ये इशू नहीं आता क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम चेक करता रहता है और थोड़ी देर के लिए प्रोग्राम को मेमोरी देता है। अगर प्रोग्राम इररिस्पॉन्सिव हो तो वो मेमोरी वापस ले लेता है। लेकिन ये सिचुएशन अगर आपके एम्बेडेड सिस्टम पे आ जाए, ये सिनेरियो एम्बेडेड सिस्टम पे आ जाए, तो वहाँ पे ये ट्रू होल्ड नहीं करता क्योंकि वहाँ पे कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं, वहाँ पे सारी जिम्मेदारी आपके ऊपर है।
ठीक है, तो वहाँ पे अगर आपने ये गलती करी तो आपको बहुत कॉस्टली पड़ सकती है, इतनी कॉस्टली कि आपका जो है पूरी पूरी एप्लीकेशन क्रैश हो जाए, पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर जो आपने बनाया होगा वो क्रैश हो सकता है। क्यों? क्योंकि मेमोरी लीक का मतलब ये है कि आप बार बार मेमोरी रिजर्व करवाए जा रहे हैं कि ऑपरेट मुझे मेमोरी चाहिए, मेमोरी चाहिए, मेमोरी चाहिए, लेकिन जब आपका काम हो जाता है तो आप वो मेमोरी वापस नहीं करते। मेरा प्रोग्राम एंड हो गया तो उसूलन ये मेमोरी मुझे वापस कर देनी चाहिए, और उसूलन होता भी ऐसा ही है जब कंपाइल टाइम मेमोरी होती है, जब मैं एरे डिक्लेयर करता हूँ या कोई भी कंपाइल टाइम या स्टैटिक मेमोरी एलोकेट करता हूँ, तो जब मेरा प्रोग्राम एंड हो जाता है ना तो सारी की सारी मेमोरी ऑटोमेटिकली रिटर्न हो जाती है, किसको? आपकी सिस्टम को चली जाती है। लेकिन जब मैं Dynamic Memory Allocation करता हूँ तो ये काम ऑटोमेटिक नहीं हो रहा, क्योंकि अब ये जिम्मेदारी तो मैंने कंपाइलर से ले ली है। कंपाइलर जो मेमोरी एलोकेट करता है वो तो स्टैटिक है, कंपाइलर आप रहने दें, मैं खुद कर लूँगा रन टाइम पे। तो चूंकि अब मैंने रन टाइम पे ये जिम्मेदारी खुद ले ली है मेमोरी एलोकेशन की, तो De-allocation की जिम्मेदारी भी मुझे लेनी पड़ेगी, यानी अब कंपाइलर पे वो मैं ब्लेम नहीं कर सकता। तो ये जिम्मेदारी मेरी है कि एज ए डेवलपर कि जब भी मैं Dynamic Memory Allocation use करूं तो बस एक सिंपल सी बात का ध्यान रखना है, इतनी आसान है इसीलिए मिस हो जाती है कि रिटर्न स्टेटमेंट से पहले मुझे लिखना है फ्री, और फ्री को पास कर देना है जो मेरा पॉइंटर है। मेरा पॉइंटर इस वक्त पीटीआर है तो मैंने ये लिखना है और that's it. ये लाइन लिखने से मेरी बहुत सारी मुसीबत परेशानियां सॉल्व हो जाएंगी। ये मेरी मेमोरी की De-allocation है, ठीक है। तो ये एक सिंपल सी लाइन जो है मुझे बहुत सारी परेशानियों से बचा लेगी, जो मैंने अभी आपको बताई कि मेमोरी मेरी ख़त्म नहीं होगी और हर प्रोग्राम के बाद मेरा कोड जब भी इस लाइन पे पहुंचेगा तो जितनी भी उसने मेमोरी ली होगी वो सबका सब वापस कर देगा। और वापस करना क्यों ज़रूरी है? ताकि आप अगली मरतबा फिर क्लेम कर सकें या आपके बाकी जो दूसरे रनिंग प्रोग्राम है वो ये मेमोरी क्लेम कर सकें। तो कीप इन माइंड कि मेमोरी में अगर आपने ये फ्री की कमांड नहीं लिखी अपने प्रोग्राम के अंदर, ये प्रोग्राम अभी भी काम करेगा बिल्कुल वैसे ही जैसे कर रहा था। लेकिन पहले क्या हो रहा था, मेमोरी में वापस ही नहीं कर रहा था, ठीक है। अब वही वैल्यूज़ आ जाएंगी, इस लाइन को हटा देता हूँ मैं दोबारा से। तो ये प्रोग्राम बिल्कुल वैसे ही काम करेगा जैसे पहले कर रहा था, लेकिन अब ये प्रोग्राम बेहतर है। बेहतर क्यों है? क्योंकि एलोकेट भी कराता है और De-allocate भी करा लेते हैं। हम रन करके देख लेते हैं, वन, ठीक है, प्रोग्राम is still working. लेकिन अब ये बेहतर क्यों है कि ये प्रोग्राम एम्बेडेड सिस्टम पर भी चलेगा और एम्बेडेड सिस्टम पे मेमोरी चूंकि बहुत कम होती है तो वहाँ पे गलती बहुत भारी पड़ सकती है, बहुत कॉस्टली पड़ सकती है। तो कीप इन माइंड कि मेमोरी De-allocation कराना भी प्रोग्रामर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सिर्फ ये लाइन आप as a last statement of your program लिख दें, जब सारा काम हो जाए तो लिख दें, तो रिटर्न से पहले, क्योंकि रिटर्न के बाद कुछ भी एग्जीक्यूट नहीं होता। तो ये लिखने से क्या होगा, मेरा प्रोग्राम अब बेहतर है क्योंकि वो मेमोरी लीक नहीं होने देगा।
ठीक है, तो हमारे पास यही प्रोग्राम एग्जांपल में मैंने फ्री करके दिखा दिया, एक और एग्जांपल आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस ये बात है कि फ्री की कमांड आपने लिखनी है एट द एंड। ठीक है, यही सम वाली एग्जांपल ही लिखी हुई है, लेकिन दो तीन अलग अलग स्टेप्स उसमें ऐड हैं, तो फ्री करना ज़रूरी है। ठीक है, तो लैब से रिलेटेड ये थी बात। टाइम ऑलमोस्ट एंड है, नया सेशन में लेना नहीं चाहूँगा तो मैं टास्क को एक्सप्लेन कर देता हूँ, तब तक आपको कोई क्यूरीज हो तो आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो लैब टास्क वन क्या है, write a program to find largest element. ये आप ऑलरेडी एग्जांपल कर चुके हैं यूजिंग एरे, सिर्फ इस एग्जांपल को अब आप Dynamic Memory Allocation से करेंगे। एलोकेशन भी करनी है और De-allocation भी करनी है। तो एग्जांपल में समझाने जैसी कोई बात नहीं है, वही करना है, लेकिन पहले एरे से की थी एग्जांपल, उसको चेंज करके अब आप डीएमए से कर दें। ठीक है, task number two, write a program that takes text string at run time, allocate size of string using malloc function, text string will be inputted by the user and इसमें क्या है कि टेक्स्ट स्ट्रिंग आ गया है, और स्ट्रिंग का मतलब क्या है कि आप डीएमए जो करेंगे वो किस टाइप की करेंगे, कैरेक्टर टाइप की करेंगे, बस और कुछ नहीं है। यानी अभी तो मैं नंबर्स ले रहा था ना, उस केस में आप करेक्टर्स इनपुट ले रहे होंगे, यानी नेम। तो ये एग्जांपल तो बहुत सिंपल सी, यानी सिंपल जो मैं कहता था ना एंटर your name, वही करना है, लेकिन उसमें एरे नहीं लेना, अब डीएमए के थ्रू करना है। टास्क थ्री क्या है, write a program using calloc to get the size of array dynamically and then read its dynamic array of integer and print its element in. ये प्रोग्राम हमने जो अभी लैब में टास्क किया है उसी को आप थोड़ा मॉडिफाई करेंगे, हो जाएगा। करना क्या है, डायनेमिकली यूजर से साइज लें एरे का, डायनेमिकली उससे नंबर ऑफ इनपुट्स लें, और जो भी नंबर उसने इनपुट किए थे जिस ऑर्डर में, यानी उसने अगर एंटर किए थे से one two three four five, तो आप रिवर्स में डिस्प्ले करा दें, यानी five four three two one. ठीक है, हमने तो सम किया, हमने तो एक्स्ट्रा काम किया, आपको सिर्फ करना है इनपुट लेना है और वापस आउटपुट दे देना है इन रिवर्स ऑर्डर। तो ये प्रोग्राम भी बहुत आसान सा है, सिर्फ प्रैक्टिस के लिए कि आपको डीएमए से फेमिलराइजेशन हो। होम टास्क में क्या है, write a C program to find sum of element enter by user to perform this task, allocate memory. ये तो हमने अभी कर ही लिया है, आपको भी ये बस करके सबमिट करवाना है। ये टास्क तो यही वाला है जो अभी अभी हमने किया है, सम ऑफ एलिमेंट्स। ठीक है, सम वाला प्रोग्राम हमने कर लिया है, तो ये रिडंडेंट आ गया टास्क और उसके टू पॉइंट फाइव मार्क्स भी मिल रहे हैं, यानी ये प्रोग्राम आप ट्राई करें, सिर्फ इसलिए कहा गया। और लास्ट टास्क क्या है, write a program using bubble sort To sort user enter integer data in descending order. इसमें क्या है, आपको बबल सॉर्ट करना है, यानी वो जो बबल सॉर्ट का हमने प्रोग्राम किया था यूजिंग एरे, उसी को मॉडिफाई करना है, एरे के बजाय किससे सॉल्व हो जाए, वो Dynamic Memory Allocation से सॉल्व हो जाए। और फर्दर एक और काम क्या करना है, हमने असेंडिंग में किया था, आपको ये काम करना है कि उसको डिसेंडिंग में ऑर्डर में करना है। तो ये टास्क भी बहुत आसान है, यानी कि पूरी लैब जो है आपके प्रीवियस लैब टास्क से सॉल्व हो जाएगी। प्रीवियस लैब टास्क जो एरेस में आए हैं उन्हीं को मॉडिफाई करके आपने Dynamic Memory Allocation से सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो ये थे लैब, और हमारे यहाँ पर लैब हो गई है कंक्लूड, और हमारे लैब सेशन भी ऑलमोस्ट हो गया है कंक्लूड। लास्ट लैब थी हमारी, तो अगर किसी को कोई क्यूरी है तो वो पूछ सकता है। No queries class, any queries? Shall I conclude? चलिए ठीक है, तो टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।